नमस्कार दोस्तों, Aap Ka Bone Doctor के अगले एपिसोड में आपका स्वागत है। ये Part 3 है SCAPHOID FRACTURES का। इसमें हम सर्जिकल अप्रोचेज और मेथड्स डिस्कस करेंगे। तो इस फ्रैक्चर को हम दो तरीके से अप्रोच कर सकते हैं, एक तो ऊपर से जिसे डोर्सल अप्रोच करते हैं और एक volar approach. So proximal fractures को डोर्सल अप्रोच यूज करते हैं, या अगर एसोसिएटेड कार्पल इंजरी या डिसलोकेशन है तो डोर्सल अप्रोच। अगर वेस्ट या डिस्टल पोल फ्रैक्चर है तो आगे से सर्जरी करते हैं, या अगर हम्प बैक डिफॉर्मिटी और बोन ग्राफ्ट करना है तो भी आगे से अप्रोच करते हैं। तो डिस्टल पोल फ्रैक्चर्स में तो ब्लड सप्लाई, जैसे मैंने कहा, डिस्टल टू प्रॉक्सिमल होता है, अच्छा होता है, तो प्लास्टर में जुड़ जाते हैं। वेस्ट फ्रैक्चर्स ट्रिकी होते हैं, अगर एक मिलीमीटर से ज़्यादा डिस्प्लेस्ड है तो फिक्स करना चाहिए, अगर इन पोजीशन है तो प्लास्टर दे सकते हो। वेस्ट फ्रैक्चर में थंब इंक्लूड करने की ज़रूरत नहीं है प्लास्टर में। अगर आपको एंड पॉइंट देखना है हीलिंग हुई है कि नहीं है, तो आप आठ हफ्ते पे सीटी स्कैन कर सकते हो, जब आप पेशेंट को प्लास्टर निकाल के फ्री भेज सकते हो। प्रॉक्सिमल पोल फ्रैक्चर्स में सर्जरी आवश्यक होती है। इन्हें thirty to forty percent non union rate है अगर प्लास्टर में रखा गया तो। हम तो ऑल प्रॉक्सिमल पोल फ्रैक्चर्स को बोलते हैं कि सर्जरी कर लो आप। वेस्ट फ्रैक्चर्स में दो प्रकार की ट्रीटमेंट हो सकती है। जिन पेशेंट्स को प्लास्टर नहीं चाहिए या जल्दी काम पे जाना है, उन्हें परक्यूटेनियस पिनिंग हम करते हैं। जैसे कि छोटा सा इंसिशन लेते हैं, टेंडन को साइड में करते हैं और एक वायर डाल देते हैं, उसके ऊपर स्क्रू डाल देते हैं। तो इससे हीलिंग ज़रा जल्दी होती है, तीन चार हफ्ते जल्दी होती है, लेकिन पेशेंट को समझाना चाहिए कि इसके थोड़े कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। All surgeries have some complications. तो भी सर्जन्स या फाइनेंशियल एडवाइजर्स या जो काम से अवे नहीं रह सकते ड्यू टू प्लास्टर, वो सर्जरी के लिए ऑप्ट करते हैं। और ये जो परक्यूटेनियस फिक्सेशन करते हैं, इसमें प्लास्टर की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। सो जो लोग जल्दी काम पे जाना चाहते हैं वो सर्जरी के लिए ऑप्ट करते हैं।
अभी इसमें जो स्क्रू वापरते हैं उसके बारे में थोड़ा बात करेंगे। ये जो स्क्रू होते हैं ये या तो ऊपर और नीचे थ्रेड होता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, या पूरा थ्रेड से भरा होता है, लेकिन ये थ्रेड वेरिएबल पिच वाले होते हैं। तो जो लीडिंग पिच और ट्रेलिंग पिच है उसमें फ़र्क होता है, और जब स्क्रू फ्रैक्चर को क्रॉस करता है तो because of pitch difference fracture compress हो जाता है, जो हीलिंग जल्दी करता है। तो सारे स्क्रूज जो हम यूज़ करते हैं वो वेरिएबल पिच वाले यूज़ करते हैं ताकि अच्छा कंप्रेशन आए फ्रैक्चर साइट में और हीलिंग जल्दी हो जाए। कभी-कभी बहुत ज़्यादा कंप्रेशन से भी फ्रैक्चर हो सकता है, तो स्क्रू सर्जन अपने आप सिलेक्ट करता है जिससे वो कंफर्टेबल हो। तो परक्यूटेनियस पिनिंग जब डोर्सल अप्रोच से करते हैं तो कई लोग ब्लाइंडली करते थे, मीन्स बिना स्किन को खोले। तो आप यहाँ देख सकते हो कभी-कभी टेंडन इंजर हो जाता था। तो आजकल हम बोलते हैं कि थोड़ा सा इंसिशन लो, टेंडन को अलग करो और फिर वायर डालो ताकि टेंडन इंजरी ना हो। तो ये तो हो गया क्लोज प्रोसीजर। अभी ओपन प्रोसीजर की बात करेंगे। ओपन प्रोसीजर वोलर अप्रोच से करते हैं हम वेस्ट और डिस्टल पोल फ्रैक्चर्स के लिए, और अगर हम्प बैक डिफॉर्मिटी हो तो। तो इंसिशन यहाँ से लेते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, between the flexor carpi radialis and radial artery, जैसे आप लोअर एंड रेडियस स्प्लिटिंग के लिए इंसिशन लेते हो, और फिर इसको यहाँ एंगल करते हैं ऊपर की तरफ, और रेडियो स्कैफो कैपिटेट लिगामेंट इसको कट करते हैं और उसको एक फ्लैप इधर एक फ्लैप इधर अट्रैक्ट करते हैं तो स्केफॉइड एक्सपोज हो जाता है। स्केफॉइड हो, एक्सपोज हो जाने के बाद आप वायर डाल सकते हो। फिर वो चार एक्सरेज जो मैंने पहले बताया वो करिए। वायर सेंटर में होनी चाहिए। अगर तो हम बैक डिफॉर्मिटी है तो उसको करेक्ट करके वायर डालिए, फिर बोन ग्राफ्ट डालिए और फिर स्क्रू डाल सकते हैं। और जो डोर्सल अप्रोच होता है वो पीछे से करते हैं, तो लिस्टर्स ट्यूबरकल को फील करिए और उसके थोड़ा लैटरल जाइए और एंटीरियर स्ट्रेट इंसिशन करिए, थर्ड कंपार्टमेंट से एंटर करिए। प्रॉक्सिमल पोल फ्रैक्चर्स डिस्प्लेस ज़्यादा नहीं होते हैं, तो आपको फ्रैक्चर लाइन भी देखने की ज़रूरत नहीं है। एक टाइम आपको प्रॉक्सिमल पोल दिख गया, आप अपनी डिसेक्शन लिमिट कर सकते हो ताकि और वैस्कुलर डैमेज या ब्लड सप्लाई इंजर ना हो। और डोर्सली वायर सेंटर में डालने को इजी होता है कंपेयर टू वोलर अप्रोच। तो डोर्सल अप्रोच हम करते हैं प्रॉक्सिमल पोल फ्रैक्चर्स के लिए या एसोसिएटेड कार्पल डिसोसिएशन इंजरीज हो तो।
Dorsal approach arthroscopic assisted भी करते हैं, लेकिन ये बहुत एक्सपीरियंस सर्जन्स के लिए है। बट जनरली अगर आप ओपन सर्जरी करके ज़्यादा ब्लड सप्लाई नहीं डैमेज करके स्क्रू डाल दे तो भी ये बहुत सक्सेसफुल सर्जरी है। तो ये हो गया आज सर्जिकल प्रोसीजर्स का एपिसोड। ये एपिसोड यहीं ख़त्म करते हैं। अगले एपिसोड में हम देखेंगे नॉन यूनियंस के बारे में डिस्कशन, नेचुरल हिस्ट्री क्या है प्रोग्रेशन की, वेस्ट फ्रैक्चर और प्रॉक्सिमल पोल फ्रैक्चर्स की। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Wait for the next episode और जल्दी से शेयर बटन दबा दीजिए, सब्सक्राइब करिए और अगले एपिसोड का इंतज़ार करिए। Thank you.